नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, अगर आप किसी शादीशुदा स्त्री को अपनी मोहब्बत में दीवाना करना चाहते हैं, आप उस स्त्री की मोहब्बत को पाना चाहते हैं, तो आप बस ये एक छोटा सा उपाय कर लो, स्त्री आपकी दीवानी हो जाएगी। वो वही करेगी जो आप उसे कहोगे, वो आपके पूछे बगैर एक कदम भी आगे नहीं बढ़ाएगी, यानी कि वो आपकी गुलाम बन जाएगी। ये उपाय क्या है, ये उपाय आप कैसे कर पाएंगे, जानने के लिए ये वीडियो लास्ट तक अवश्य देखते रहें। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक कर दें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबा दें और कमेंट बॉक्स में जय श्री कृष्णा और जय माँ लक्ष्मी जरूर लिखें। दोस्तों, Shri Krishna के अनुसार ज्योतिष शास्त्र और vastu shastra हमारे जीवन में बहुत महत्वपूर्ण हैं। अगर हम ज्योतिष और वास्तु अनुरूप अपने जीवन को ढाल लेते हैं तो हमारा जीवन सफल बन जाता है। आज के समय में कई ऐसे लोग हैं जो ज्योतिष और vastu shastra पर भरोसा नहीं करते हैं, क्योंकि आजकल का मॉडल ज़माना ऐसी चीज़ों को नहीं मानता। लेकिन जो लोग सच्चे दिल से किसी को मोहब्बत करते हैं, जिन्हें यकीनन ही उस स्त्री की मोहब्बत चाहिए होती है, वो ज्योतिष शास्त्र को अवश्य मानते हैं। अगर आप भी ज्योतिष शास्त्र से अपनी मोहब्बत को पाना चाहते हैं तो दोस्तों, आप छोटा सा ये एक उपाय कर लो। आप रात के समय एक गिलास पानी, जिसके अंदर एक लौंग और एक इलायची, इसे पीसकर डाल दें और अपने पूजा घर में इसे लेकर जाएं और भगवान को साक्षी मानते हुए ईश्वर से आराधना करें कि हे प्रभु, जिस भी स्त्री से मोहब्बत कर रहा हूँ, मैं सच्चे दिल से उसे प्रेम करता हूँ, मेरा प्रेम मुझे दिला दो। और आप 21 मंत्रों का जाप करें। मंत्र चाहे कोई भी हो, खास करके आप मोहिनी मंत्र जानते तो ठीक है, नहीं तो आप हनुमान चालीसा का भी जाप कर सकते हैं। 21 मंत्र जाप करने के बाद 21 बार उस स्त्री का नाम लेकर आप उस पानी पर फूंक मार दें और सुबह होते ही आप उस स्त्री को ये एक गिलास पानी पिला दें। वो पानी पीते ही आपके प्यार में तड़प लगेगी। दोस्तों, अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को एक प्यारा सा लाइक करें और हमारी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबा दें। धन्यवाद।